जय माँ काली, जय माँ विंध्यवासिनी। आप लोग कैसे हैं फ्रेंड्स? ठीक है, आशा करती हूँ माँ के माँ आप लोगों पे अपनी कृपा बरसाएंगी और आपके सारे बिगड़े हुए काम बनाएंगी। और आज मैं लेके आई हूँ स्वाति ASTROLOGER आपकी, और मैं भी ठीक हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इत्र से हम कैसे वशीकरण करेंगे। और मैं कहना ज़रूर चाहूँगी फ्रेंड्स कि अगर अच्छे काम के लिए है तो आप लोग अच्छे विचार रख के इसे ज़रूर करें। और ये नुस्खा बिल्कुल ही आजमाया हुआ है और तभी मैं आप लोगों को सारे उपाय बताती हूँ और सारी बातें बताती हूँ जो भी मैं फॉलो करती हूँ और मेरे काम जो कामयाब हो जाते हैं तो फिर मैं आप लोगों के लिए वीडियो तैयार करती हूँ। तो अगर किसी का वशीकरण करना है तो फिर हम कैसे करें, आज मैं आपको इत्र के साथ में बताऊंगी। ये मेरे पास सारे काफ़ी सारे इत्र हैं जिसे वशीकरण करेंगे। और एक हमने प्लेन कागज़ लिया, प्लेन कागज़ के ऊपर ये मैंने लिख लिया कि मतलब हमें कैसा भी मन चाहा जो भी काम करना है आप लोग मेरी वीडियो के ऊपर, इसलिए मैंने लिख के दिखाया कि आप लोग अच्छे से बिल्कुल लिख लें और वैसे ही सेम करें। मैंने लिखा है कि मन चाहे काम को करने के लिए मंत्र, और ये मैंने ठिया बनाया है, इस पे मैंने माँ का बीज मंत्र लिखा है, ही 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 हिंग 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 ऐसे लिखा है क्योंकि इसमें अना की बिंदु भी है। तो आप लोग और साथ में नंबर जो लिखे हुए हैं तो आप लोग नंबर वो लिखना जो आपका बर्थडे डेट है और जिसका कर रहे हैं वशीकरण, अगर उसका नंबर पता है तो आप उसका लिख सकते हैं, नहीं है पता तो ये जो मैंने नंबर लिखे हैं ये हर एक राशि वाले जो भी हैं व्यक्ति उनके हर किसी पे नंबर ये ऐड होगा। और आपने ऐसे ही नंबर बिल्कुल ठिया ऐसे ही बनाना है प्लेन कागज़ के ऊपर, और जो चीज़ें मैंने लिखी हैं आपने वही चीज़ लिखनी है। और आपको ये फिर लास्ट में मैं दिखाती हूँ, ये सारे इत्र हैं और सारे इत्रों को मैंने इसलिए दिखाया और इनके एक एक मैं वशीकरण करके दिखाऊंगी, तो मैं रोज़ वीडियो डालूंगी। और अभी ये जो मेरे पास मद मस्त हैगा इत्र, मैं इससे लगाऊंगी। और मैंने ये मंत्र भी लिखा है, मंत्र इसलिए लिख के बताया कि आप लोग भूल ना जाएं। और यहाँ पे ऊपर हमें नाम लिखना है जिसका वशीकरण करना है। यहाँ पे मैं नाम संजय लिख रही हूँ, लेकिन आप लोगों ने संजय नहीं लिखना, जिसका जो नाम है जिसका वशीकरण करेंगे आप वो नाम यहाँ पे लिखेंगे। और उसके बाद ब्लू ही या का काली रंग की पेन से ही लिखना है, काली स्याही से। तो आपने ये मंत्र बोलना, लिखना है और इसको इत्र को हमने खोला और खोल के इसे सारे कागज़ पे लगाना शुरू करेंगे, क्योंकि इसका तो नाम भी मद मस्त है, ये मस्त कर देता है। तो इसका जो है वशीकरण बहुत अच्छा होता है। तो आपने ऐसे करना है, लिख लेना है और उसके बाद सारी जगह और नाम वाली जगह पे जहाँ नाम लिखा है सब जगह ये आपने इत्र लगा देना है। और ये मार्केट में इजी तरीके से आपको ये इत्र मिल जाएगा। अगर ना मिले तो आप लोग मुझसे भी ले सकते हैं। मेरा स्क्रीन पे व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, व्हाट्सअप नंबर पे आप मुझे करके कॉल बता सकते हैं कि हमें इत्र चाहिए और आपको उपलब्ध है, मिलेगा ज़रूर। तो ये मैंने क्या किया कि मैंने ऐसे सारा इत्र लगा लिया कागज़ के ऊपर। इस कागज़ को अब मैं इसे राउंड राउंड में फोल्ड करूँगी इसे, और राउंड में फोल्ड भी करेंगे और साथ में मंत्र भी बोलते जाएंगे। काली कंकालनी महाकाली खप्पर वाली, काली कंकालनी महाकाली खप्पर वाली। आपने ये 11 से 21 बार मंत्र करना है मोड़ते हुए और इसको कागज़ को जलाते हुए जब तक कि कागज़ अच्छे से ना जल जाए। तो आपने गिन के 11 बारी या 21 बारी फास्ट बोलना है। काली कंकालनी महाकाली खप्पर वाली, काली कंकालनी महाकाली खप्पर वाली। आपने ऐसे ही मंत्र को विचार करना है और बोलते जाना है मन ही मन, और उसका इंसान का नाम लेके जिसका, जिस व्यक्ति का आप वशीकरण कर रहे हैं सबसे पहले उसका नाम लेके और आपने ये मंत्र 11 बार कर लेना है और इसे ऐसे ही अच्छे से जला देना है। जब ये अच्छे से जल जाए तो इसकी राख को फेंकना नहीं है आप लोगों ने। मैं आगे बताती हूँ कि क्या करना है। ये यहाँ पे हमारा कागज़ अच्छे से जलने लग गया है और कागज़ जैसे जल गया तो यहाँ पे हमें एक प्लेन कागज़ चाहिए और इस कागज़ को जलने के बाद हमें इसे अच्छे से मसल लेना, बिल्कुल इसकी राख को रख लेना इस कागज़ के ऊपर। और कागज़ रख के, और जब भी आप जो भी कोई तिलक लगाते हैं या उस इंसान के पास जाते हैं या जिसका आपने वशीकरण किया है, तो आपने इसका टीका अपने माथे पे लगा लेना है इस राख का, और वो इंसान आपके बस में रहेगा। आप जो भी कुछ भी कहेंगे तो आपका कहना वैसे ही मानेगा और आपके कहे अनुसार वो सारे काम करेगा। लेकिन आप लोग अच्छे विचार रख के ही करना फ्रेंड्स, मैं बार-बार कहूँगी।
और ये हमने यहाँ पे राख को अच्छे से कर लिया ठंडा, और ठंडा हो गया और इसे सारा अच्छे से मसल लूँगी। जो कागज़ अगर रह भी जाए तो आप उसे भी जला लेना। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसे अच्छे से रगड़ के मसल के इसे राख बना लिया, बना के और कागज़ में हम डाल लेंगे। ऐसे ही करना है आपने। अब ये राख हो गई तैयार हमारी। प्लेन कागज़ में हमने ऐसे करके इसे फोल्ड करके और अपनी जेब में रख लो या तो आप घर में रख लो। जब भी आप कभी भी ऐसे व्यक्ति के पास जाएं जिसका वशी वशीकरण आपने करना है, तो आपने जिसका नाम लिखा है तो उस उसके सामने जब भी जाने से पहले तिलक लगा के इसका और जाना है। और ये मदमस्त हमारा इत्र है जिससे वशीकरण, तो आपने ऐसे वशीकरण करना है। और आप मुझसे भी करवा सकते हैं और ख़ुद भी कर सकते हैं। और अगर मुझसे करवाना है तो आप मुझे कॉल करें। अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स। और अगर आपको इत्र चाहिए तो बता देना।